हेलो दोस्तों, HINDI KI BINDI channel में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को कबीर ग्रंथावली या कबीर जी के जो दोहे हैं, इसमें आपको सहज को अंग जो है पढ़ना है। तो सहज को अंग में आपको चार दोहे ही मात्र दिए गए हैं। तो ये चार दोहे आपको आज मैं करा रही हूँ, इनकी व्याख्या जो है मैं आपको बताने वाली हूँ। हो सकता है किसी और भी परीक्षा में ये सहज को अंग दिया हो तो उनके लिए भी महत्वपूर्ण है, लेकिन फिलहाल जो है uphsc की बात हो रही है तो uphsc में ये दिया हुआ है, तो आज मैं इसी पे चर्चा करूंगी। सहज को अंग तो कबीरदास जी के द्वारा लिखा गया। अब ये सहज की बात की गई है तो सहज क्या है? तो व्यक्ति के अंदर जो स्थिरता या सहजता किस चीज़ को समझने की बात जो है वो आती है। तो यहाँ पहला पद जो है पद पे ही आते हैं, ज़्यादा इस पे डिस्कशन मैं नहीं करती हूँ, पद पे ही आते हैं और बीच बीच में डिस्कशन चलता रहेगा क्योंकि समय फिर ज़्यादा हो जाता है किसी भी चीज़ के लिए। तो सहज को अंग पढ़ेंगे हम। तो इसमें पहला पद है, सहज सहज सबको कहे, सहज न चिन्हे कोई, जिन सहजे विषया तजी, सहज कही जे कोई। तो इसका अर्थ यहाँ पे ये होगा कि सहज के विषय में तो सभी लोग सबको कहे, यानी कि सब जो लो, लोग हैं वो सहज की बात करते हैं, सहज न चिन्हे कोई। लेकिन ये सहज जो है किसको कहते हैं, ये सहज क्या है, ये किसी को भी नहीं पता। इसके बारे में किसी ने जानने की कोशिश नहीं की, पहचानने की कोशिश नहीं की कि सहज क्या है, किसी ने चिन्हित नहीं किया, जाना नहीं है कि सहज क्या है। जिन्हें जिन सहजे विषया तजी, कि सहज वही है जिसने विषय विकारों का जो है नाश कर दिया है, उनका त्याग कर दिया है। विषय विषया तजी यानी कि जो विषय वासनाओं से युक्त है उन सभी का जो है जिन जिसने भी त्याग कर दिया है उसको ही सहज कहा जाता है। सहज कही जे सोई। विषय वासनाओं से लिप्त व्यक्ति जो है सहज नहीं कहा जा सकता। तो जिस व्यक्ति ने जितनी वासनाएं हैं, विकार है, जितनी बुराइयां हैं, उनका त्याग कर दिया है, वास्तव में वही सहज मनुष्य है। तो ये इस पंक्ति का अर्थ हो गया है। कई बार आपको बीच से पंक्ति उठा के दे देते हैं और पूछ लेते हैं, जैसे कि आजकल के प्रश्नों में देखा जा रहा है। तो इसमें जैसे कि अब विषया तजी में क्या अर्थ है, इन पंक्तियों का क्या अर्थ है, इस प्रकार से प्रश्न आपको पूछ सकते हैं कि जिस सहज ने, मतलब जिस सहज जिसने जो है सारे विष विकार वासनाएं त्याग दी है, सहज वही है, इसका अर्थ यही है।
अगली पंक्ति है, सहज सब, सहज सहज सबको कहे, सहज न चिन्हे कोई, पांचू राखे परस्ती, सहज कही जे सोई। कि हर कोई जो है सहज सहज सबको कहे, कि हर कोई जो है सहज के विषय में बताता है, उसके विषय में बात करता है। इस सरल ब्रह्म के बारे में जो है हर कोई बताता है, उसके बारे में बात करता है, लेकिन सहज को जो है कोई भी नहीं पहचानता कि ये सहज क्या है। इसको कोई नहीं चिन्ह चिन्ह कोई, यानी कि कोई भी इसको नहीं पहचानता। और सहज को जो है वास्तव में कौन पहचान सकता है? तो वही जान सकता है जो पांचों राखे परस्ती, यानी कि जिसने अपने पांचों इंद्रियों को अपने वश में रख रखा है। सहज कही से जो सोई। तो जिन्होंने अपने पांचों इंद्रियों को अपने वश में रखा है और सारे विषय विकारों से स्वयं को दूर रखा हुआ है, जिसका अपने स्वयं पर नियंत्रण है, वास्तव में वही सहज व्यक्ति है, सहज मनुष्य है। ये इन पंक्तियों का अर्थ है। अगली पंक्ति है, सहजे सहजे सब गए, सुत बिन कामणि काम, एक में एक होने मिली, रहिया दास कबीरा राम। तो ये आपकी तीसरी पंक्ति है, यानी कि सहज सहज सब गए, कि संसार में जो है सहज सहज सब बोलते हुए सब चले गए, यानी कि सबने जो है ये नश्वर शरीर जो है त्याग दिया, क्योंकि संसार की जितनी भी वस्तु है सब क्या है, नश्वर है, सभी को एक दिन समाप्त होना है, सभी को एक दिन जाना है। सुत बित कामणी काम, कि पुत्र की जो लोग कामना करते हैं, धन स्त्री की ये लोग कामना करते हैं, लेकिन ये चीज़ भी नहीं रहनी है, सभी चीज़ें जो है धीरे धीरे करके समाप्त हो जानी है और कभी भी कुछ नहीं बचना है। तो वैराग्य उत्पन्न हो जाता है। एक में एक होने मिली रहिया दास कबीरा राम। और जब कुछ भी नहीं बचता है तो क्या होता है, वैराग्य का भाव जो है उत्पन्न हो जाता है और भक्त और परमात्मा का, यानी कि दास कबीरा राम की जो कबीर दास है वह राम में एकाकार हो जाता है, इस परमात्मा से मिल जाता है। जब किसी चीज़ का मोह नहीं रहेगा, इस चीज़ में जितने भी ये चीज़ें हैं नश्वर, जब पता चल जाएगा, इस चीज़ की आपको ज्ञान हो जाएगी कि सारी ही चीज़ें इस संसार की नश्वर है, तो क्या हो जाएगा, इन सभी चीज़ों से मनुष्य का जो मोह है वो छूट जाता है। फिर उसका प्रभु की प्राप्ति की तरफ, इस राम की प्राप्ति की तरफ ध्यान हो जाता है, वो प्रभु के प्रति एकाकार हो जाता है। तो ये इस पंक्ति का भाव है। अगली पंक्ति है, सहज सहज सबको कहे, सहज न चिन्हे कोई, जिन सहजे हर जी मिले, सहज की कहीजिए सोई। यानी कि सहज सहज की बातें तो सभी कहते हैं, लेकिन ये सहज क्या है इसको कोई भी नहीं पहचानता, कोई भी नहीं पहचान करता, नहीं जानता है। तो वास्तव में सहज क्या है? ईश्वर प्राप्ति को ही जिन सहजे हरि जी मिले। तो वास्तव में जो है इस ईश्वर की प्राप्ति ही सहज है, इस भक्ति को ही जो है सहज कहते हैं। लेकिन इस भक्ति, इस ईश्वर को जो है कोई भी नहीं पहचानता। जिन सहजे हरि जी मिले, जिस सहज जो है वही है जिसके माध्यम से हरि की प्राप्ति होती है, इस ईश्वर की प्राप्ति होती है। और अगर आपको ईश्वर की प्राप्ति नहीं होती है तो वह सहज के अंतर्गत नहीं आता, वह सहज मनुष्य नहीं है। तो वास्तव में सहजता क्या है? इस मनुष्य शरीर को जब ईश्वर की प्राप्ति हो जाएगी तो वास्तव में यही सहजता है। तो यही इस पंक्ति का भाव है कि दुनिया तो सहज सहज कहती है कि सहज बनना चाहिए ये वो, लेकिन वास्तविकता में सहज क्या है? जिसमें आपको इस ईश्वर से एकाकार हो जाए, इस प्रभु से आपका मिलन हो जाए। वास्तव में जिस व्यक्ति को इस प्रभु से पहचानता हो जाती है, मिलन हो जाता है, वही वास्तव में सहज मनुष्य है। यही इन चारों पंक्तियों में मुख्य रूप से भाव था। तो आज आपका मैंने ये यूनिट भी ख़त्म करा दिया जिसमें आपको सहज को अंग पढ़ना था, क्योंकि इसमें चार ही पंक्ति है। बाकी देखिए विरह को अंग मैं करा चुकी हूँ, वो मेरे चैनल पे आपको मिल जाएगा। और अब बच गए हैं सुमिरन को अंग और पर्चा को अंग, वो भी मैं जल्दी करवा दूंगी। तो चैनल से जुड़े रहिएगा और वीडियो अगर अच्छी लगे तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा, क्योंकि मेरे चैनल पे आपको हिंदी साहित्य से संबंधित सारी जानकारियाँ उपलब्ध होती है। धन्यवाद।